Hello everybody, मेरा नाम डॉक्टर अबिलाशा बापना है, I am a clinical psychologist, मैं यहाँ बेबी लॉन में मेरा एक center है, मैं यहाँ पे autism के बारे में आपको बताना चाहती हूँ, मैं autism के उपर काम करती हूँ, Autism यानि एक व्यवारिक विक्रती, या इसे हम Neuro Developmental Disorder कहते हैं, यह अधिकतर छोटे बच्चों के अंदर, यानि जिसकी आयू एक से तीन वर्ष के होती है, उन बच्चों के अंदर अधिकतर कुछ हमको विक्रतियां मिलती है, जैसे कि हमारा बच्चा बोल नहीं पा रहा है उ दूसरे छोटे बच्चों के साथ खेल नहीं पाता है, और दूसरे बच्चों के साथ मिल नहीं पाता है, अपने अंदर रहता है, उसे कहते हैं व्यवारिक विक्रती, यानि वो बच्चा एक अपने के अंदर होता है, उसकी जो विक्सित हो जानी चाहिए, उस उम्र के कोई developmental delay मिल रहा है तो उस बच्चे के लिए सबसे best होता है कि आप उस बच्चे के साथ काम करें काम करने का अर्थ होता है आप किसी अच्छे professional से मिलें neuro, किसी psychologist के पास, नियूरो के पास आप मिलें या एक behavior analyst से मिलें और अपने बच्चे के साथ उसके एक therapy होती है जो मैं करती हूँ ABA, ABA यानि Applied Behavior Analysis ये एक तरह की scientific study है जो हमारे बच्चे के अंदर जिनको वेवारिक विक्रती या neuro developmental delay है उसको किस तरह से हम work करें कि हमारे बच्चे के अंदर कुछ improvements या कुछ फाइदा मिल सके तो जहां पर हमारा बच्चा रुख गया है या उसके delays आ रहे हैं मैं उन सब के उपर काम करती हूँ और वो जो skills है जो हमारे बच्चे के अंदर इस उमर के अंदर develop हो जाने चाहिए और वो नहीं हो पाते हम एक technique है जिससे मैंने अभी आपको बताया था ABA उस technique के द्वारा हम अपने इस बच्चे के अंदर developments लेकर आते हैं जो skills उसकी अभी रुख गई है डिले हैं जैसे कि speech है, communication skills develop करना है आपके बच्चे के अंदर restricted patterns of behavior एक ही कम को लगातार करते रहना है खेल नहीं पाना है, दौरते रहना है, अपने body को movements करते रहना है, आगे पीछे गूमना है तरह तरह की आवाजों को निकलना है, पैजानना नहीं है, अखेली रहना है, अपने चीजों के साथ, toys के साथ proper खेलना नहीं है भीड़ बार जगे नहीं जाना है, दूसरे अंजान लोगों के साथ किस तरह से विवार करते नहीं आना है कही अंजान जगे जाने पर बच्चा आपको परिशान करता है, रोता है, चले जाने को कहता है, यानि ये सारी उस बच्चे के लिए एक विवारिक विक्रती, यानि डेवलप्मेंटल डिलेज आ रहे हैं, तो आप प्लीज किसी एक नियूरो पेडियाटिशन से मिलें, या क्ल अगरियाटिशन से मिलें, और उस बच्चे के लिए जो बेस्ट तरीका है, जिसे हम उस बच्चे के नदर थोड़ा सा डेवलप्मेंट ला सके, तो प्लीज आप क्टक्ट करें किसी अच्छे पेडियाटिशन से, और उस बच्चे के नदर काम करने से ही हमें मिलेगा, इसक जितनी जल्दी वर्क करते हैं कहते हैं उतनी ही जल्दी बच्चे को फाइदा होता है तो बच्चे की उम्र के साब से उसके साथ जल्दी से जल्दी काम करना शुरू करने से हमें बहुत जल्दी उस बच्चे के अंदर आपको फाइदा दिखेगा तो प्लीज उस बच्चे के जल्दी से जल्दी time delay ना करें 5 साल के उमर तक का wait ना करें जब आपको लगे के मेरे बच्चे के अंदर या किसी भी बच्चे के अंदर कोई दिक्कत आ रही है या वो delay नहीं हो पा रहा है तो प्लीज आप उस बच्चे को किसी अच्छे professional से deal करें और उस बच्चे के अंदर क काम करना शुरू करें मेरा center babylon hospital के अंदर है तो आप इससे संपक कर सकते हैं धन्यवाद